Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और यूट्यूब से आप कमाई कर रहे हैं, मतलब आप यूट्यूब से एडसेंस के थ्रू अर्निंग कर रहे हैं, तो ये जो वीडियो है वो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप इस वीडियो को मिस कर देंगे तो हो सकता है बाद में आपको रोना पड़े और आप बहुत ज़्यादा परेशान भी हो सकते हैं। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है, इसलिए वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये तो पता ही होगा कि आप YouTube से काफ़ी सारे तरीकों से पैसे कमा सकते हैं और गवर्नमेंट की तरफ से एक बहुत ही बड़ा रूल आया है जो आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर मान लीजिए आपकी एडसेंस की जो अर्निंग है वो 10 लाख से ज़्यादा है, मतलब जो आप एड्स के थ्रू अर्निंग कर रहे हैं यूट्यूब से, जो आपको एडसेंस के थ्रू मिलती है, जो बाहर के कंट्री से पैसा आता है आपके बैंक अकाउंट में, अगर वो अर्निंग आपकी एक साल में 10 लाख से ज़्यादा है तो आपको आईटीआर फाइल करना पड़ेगा। जी हाँ, अगर आप आईटीआर फाइल नहीं करेंगे, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करेंगे, तो हो सकता है उनकी तरफ से आपको नोटिस भी आ जाए या फिर आपके ऊपर पेनल्टी भी लग जाए, तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसके साथ साथ अगर आपकी अर्निंग, मान लीजिए आप स्पॉन्सरशिप से भी पैसा कमाते हैं यूट्यूब से और एडसेंस से भी पैसा कमाते हैं, तो दोनों की टोटल अर्निंग, मतलब आपकी यूट्यूब की टोटल अर्निंग, आप जैसे भी यूट्यूब से पैसे कमाते हैं, अगर आपकी टोटल अर्निंग 20 लाख से ज़्यादा है तो आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर आप नहीं करेंगे तो आपको नोटिस आएगा और आपको पेनल्टी भी भुगतनी पड़ सकती है। और आपको ये तो पता ही होगा जो जीएसटी है वो इंडिया के अंदर ही लगेगी, मतलब बाहर के कंट्री वाले पैसे पे जीएसटी नहीं लगेगी। तो आपका जो फॉरेन से पैसा आ रहा है एडसेंस के थ्रू, मतलब जो आपका बाहर की कंट्री से पैसा आ रहा है, उससे आपका जो जीएसटी है उस पर नहीं लगेगी। जो आप अंदर स्पॉन्सरशिप करते हैं इंडिया के अंदर अंदर, तो वहाँ पे जीएसटी लगती है। तो आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं सिंपल स्टेप्स में आपको बताऊं तो अगर आपकी यूट्यूब की अर्निंग जो है वो 10 लाख से ज़्यादा है तो आपको आईटीआर फाइल करना पड़ेगा, एडसेंस की अर्निंग है। और अगर आपकी टोटल अर्निंग 20 लाख से ज़्यादा है एक साल के अंदर, तो आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन भी कराना पड़ेगा। ये आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.